जुशीला पाश्मस्तों रहा था और जोश कभी कम होना नहीं सहीए और इस मौके पर मैं आपको बाबा सहब को आती संदेश क्योटा करती जलाई उनिस वाश्यापनदा वो दो मिट में बतातार अपरी बाता करूंगा क्योंकि हम काम कैसे करें काम आरा कैसा कैसे आके बढ़ेगा उसी पर ही मेरा देरें फोकुस होगा वाबा सहीम ने कटीज दिलाई उन्सक्पन को कहा था बहुत दुखी होके परशान होकर प्यार मुझे कोई दिखाई नहीं दे तो बहुत बढ़ी बात थी जैबार उस वकत जब सुनी थी बहुत आज मैं कभी कभी जब अकेदा वैस्ता हूं तो आपको मैं सुआ जाते हैं वह भाबा सब्सक्राव करने संदेश का उन्होंने कहा था कि मेरे लोगों ने गहराई से जो संगास मैंने किया है सुमार के लिए देश के लिए उसको उन्होंने अपने जीवन में उतारा नहीं है और उतारा होता तो मेरी बेजिती ना होती आप पर सुचिए कि जेस पार्णी मिट के अंदर बाबा सब डॉक्टर मेरे करगा सब्सक्राइब लेते हैं कि मैं सब्सक्राइब के लिए हमारे महाफुर्ष को क्या होगी उसका बदला लेने के लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए क्याम बोल की कीमत के जादक पर जो बाबा सब्सक्राइब ने कहा था कि मेरे लोगों ने नहीं जाना और उन्हों ने यह और भी चाहा था कि मेरा सरी राज बना तराशा ही हो गया मैं पाज हो गया हूं जचार हो गया हूं और आज मेरी जो अमर बहुत क्लम हो गई है जिस मैंने सुना है जो आपको बता रहा हूं कि आज मैं जो जिटेटिव लिगा हुए मेरा है वो मेरे मानने के बाद उसको प्रिंट को करवाएगा और जो मेरा समाज था आज वो भी आपनी प्रेमिली तक इसी मिता है लेकिन वो समाज का कार्या करने के लिए एक भी आगे निदी आ रहा और ये मैं आपको अपरे सब्सक्राइब है उसके गाल पर बता रहा हूं बागी तो यह नौजान बैठे आप बैठे हो जब तक आप लोग आप इसके अंदर पारिक चाना इबानदारी के साथ एक दूसरे पर विश्वास कर उसी पैटल पर काम नहीं करेंगे जिस पैटल पर साफकाशी राम ने काम किया था तो हम आगे दिनी जा सकते तो मेरी आप से अपीर है कि हमारे मुकार्णे में हमारे पास जो ताक्त है साथ से बरी ताक्त है हमारे माह पुर्शों का करेक्टर साथ बाबा सेब का करेक्टर साथ करशी राम का करेक्टर जिनके करेक्टर पर दूने की कोई ताक्त हुआ एक देज का सभिदान है जिस सभिदान को हमें बचा के रिखना है और तब ही बढ़ेगा जब बाबा से आपके संगर्च को और स्वाफकर्शी राम के संगर्च को अपने जीवल में उतार देंगे और आज मेरा भी इस जो नौजवान हमारी कुमेटी है कुमेटी नहीं जो ताक्त है जो आपके सामने नदे जा रही है और मेरा इंसे यही कहना है और जीव गौतम जो है ओदा आगरी सांस भी इस मिशन और मूवमेंट के लिए दिख लेगा और आप लोगों को बाबा साहिव के मिशन और मूवमेंट को कभी मनने नहीं देना जैब बोड़ मन ग नहीं है तो आज में जाना नहीं टेम लूगा लोगा जो जो जाते मतले क्रेंके घंचे भोता हुँ तो आप लोगों से अपीर करता हूं एक दूसे पर विशवास कर आपनी एगो को त्यार कर अपनी मैं को त्यार कर एक वरक की तरह आप जब करेंगे दूसे पूभ को अगर आप लोगों ने एक दूसरे पर वर्ब जवास करना और मिशन मूवमेंट को अपना दिया तो फिर मैं आज इस मौक्टे पर आपको जे कह दूँ कि बिल्कुर उस दिन हमारा सब का सिर्मूचा होगा कोई भी नीता दिखाने वाला नहीं क्योंकि वाबा सहीब का लिखा हुए हमारे पिखा का का लिखा हुआ है आप समय भाई तरह बना कर जा तक बो रहेगा रहेगा तो कोई भी क्यों के ना बीडेपी ना कांग्रेस किसी के पगंबर ने यह निए लिखा हुआ यह सब्राइन जो लिखा है यह हमारे बाबा सहब का लिखा हुआ है इसे ज़ा बड़ा हचार हमें और कौन कौन दे सकता है अभी अभी महलाओं के बारे में बोला अभी मैं कहें कि दिया मैंने टीवी कि हिंदू कोड़ को जीविन में अप्ताब रहा वो जूरी व्रैस्टियों में जा जाकर सब जगह पर दूसरे इसमार की महलाओं को नीचा बढ़ा सकती है अगर एक ही प्वेंट आप हमारी महलाओं धर्कियों ने इसी प्रड़ कर दी एह लग्यों दूसरे इसमार की दर् आप कर दिया ने तो इसमारे प्रतादा में घुड़ ने जो हमारे साथ बर्ताओं किया है को लिए तो आधावी आपक्सी आपना के लिए बड़ादी की हो वह जादा ने आप एपील करते हुए अपीर करते हुए सब्धार की रख्षा आप में पाइचारा आप में पचार प्यार और आप में पश्वास इसको कैम लखके दूसरे एजित करते हुए जिसमिशन मुवमेंट वागिल जाएंगे इसी के साथ भी मैं अपने बात को हम करता हूँ जैभीन जैभारत अपीरे हैंगे जैभीन परे पतला हुए जैभारत